मेरी चैनल को सस्क्राइब करो और बेल बटन को प्रेस कीजिए सबसे पहले वीडियो देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स स्वागत है मेरी किचन में आपका मेथी हेल्दी तो है बट उसो मेथी को काटना बड़ा जंजट होता है तो आज हम बहुत असान तरीके से मेथी को काटेंगे तो सबसे पहले हम बंडल लेंगे मेथी का और जहां से वो धगा बंदा होता है वहां से हम नाइफ की सहता से मेथी को काट देंगे अब आधा काम हमारा हो गया है अब हम क्या करेंगे थोड़ी-थोड़ी मेथी के डिंडिया लेंगे और नाइफ की सेता से हम थोड़ा-थोड़ा काटते रहेंगे तो इस तरहें काटोंगे तो एक तो मेथी बहुत जल्दी कटती है जल्दी जाना है working woman है बच्चों को आप मॉर्निंग में भाजी देना चाते हो या जल्दी बनानी है सबजी तो आप इस तरह से जल्दी जल्दी काट सकते हो ये इसमें टाइम भी नहीं लगता अगर आपकी थोड़ा सा फर्स टाइम थोड़ा मोटी भी कट जाते हैं तो दो बार आप जल ज़ली काट सकते हो, तो इस तरह से मिथी को काटना असां मेथड है, तो इस त्रीके से आप मिथी को काटें, और फिर बाद में काटने पाद अच्छी तरह से मेत् & अर्जिक को दूना चाहिए मेत्धि को मैंने एक बार काट लिया है अगर आपको मोटी लगे तो आप सेकन टाइम इंभी काट सकते tut थोड़ा सा मुझ्य मोटी लगी तो मैंने सेकंड टाइम में काट दी तो इस तरह से मेथी को आप इजी तरीके से काट सकते हो जल्दी जल्दी है आपको मेथी की सबजी बनाने प्रांठे बनाने और आप इस तरह से काटे और कई पर होता है कि मेथी थोड़ा कड़ी बनती है तो इसमें आप आलू डाल सकते ह और जब पकाते टाइम इसको 5-10 मिनट के लिए नहीं डखना चाहिए बाद में ढख दो बट यह के पहले 5-7 मिनट नहीं ढख दो तो मेथी में करवार्ट भाब की थ्रू निकल जाती है थोड़ा बहुत और थोड़ा सा कडवी रहे तो आलू जोड डाले हैं उसको थोड़ा म मेथी में तो मेथी कडवी नहीं लगती तो अगर आपको मेरी रैस्पी अच्छी लगती है तो प्लीज सस्क्राइब करो लाइक करो शेयर करो तो थेंक यू फॉर वाचिंग माई वेडियो कर दो जोड़ा एंग वेडियो कर दो प्लीज स्टी है झाले हैं वेडियो कर दो आल जो...